मैंने रूट कैनाल ट्रीटमेंट का इलाज तो करा लिया, पर अब इसके ऊपर कैप कौन सी लगवाऊं ये मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। अब मुझे कौन सी कैप लगवानी चाहिए इसका कैसे पता चलेगा? चलिए डॉक्टर से पूछते हैं। देखिए, अगर आपने दांतों की रूट कैनाल ट्रीटमेंट तो करा लिया है, पर उसके ऊपर अगर आपने क्राउन नहीं लगवाई है तो उस रूट कैनाल का कोई भी फायदा नहीं रहता है, क्योंकि रूट कैनाल ट्रीटमेंट के बाद दांत ब्रिटल नेचर का हो जाता है, यानी कि कोई भी हार्ड चीज अगर आप खाएंगे तो वो दांत तुरंत फ्रैक्चर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में बेटर रहता है कि आप उस दांत के ऊपर क्राउन लगवाएं ताकि वो दांत पहले की तरह मजबूत हो जाए और आप कुछ भी खा पाए। तो इस पॉइंट पे बहुत सारे लोगों का ये डाउट रहता है कि कौन सी क्राउन बेस्ट है और कौन सी क्राउन लगवानी चाहिए। Hello everyone, I hope you all are doing fine. Welcome to all of you on my YouTube channel. My name is Shweta Sharma और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्राउन्स कितने तरह के होते हैं और उनकी क्या क्या कॉस्ट होती है। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी क्राउन्स होते हैं वो उनके बनने वाले मटेरियल के बेसिस पे तीन तरह की होती है। तो सबसे पहले जो क्राउन होती है वो होती है मेटेलिक, यानी कि वो केवल मेटल की बनी हुई होती है। अब यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो मेटल की क्राउन होती है वो दांतों के जैसे की कलर की तो होगी नहीं। यही इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है कि दांतों के कलर की नहीं होती है, यानी कि जब भी आप स्माइल करेंगे दूसरा इंसान झट से पता लगा सकता है कि आपने आर्टिफिशियल क्राउन लगवाई है। अब आती है दूसरी क्राउन जो अंदर से मेटल की होती है और बाहर से दांतों के जैसे कलर की ही होती है, जिसे हम कहते हैं P F M, porcelain fuse to metal. इसका यही फायदा होता है कि जो अंदर की मेटल है वो किसी को भी दिखाई नहीं देगी, ऊपर का व्हाइट पोर्शन ही दिखाई देगा। पर इसका ड्रॉबैक क्या हो जाता है, जब भी हम आगे वाले दांतों में अगर पीएफएम क्राउन देंगे तो देखिए जो हमारे आगे वाले टीथ होते हैं वो बहुत ही थिन होते हैं, बहुत ही पतले होते हैं। बेसिकली वो ट्रांसल्यूसेंट नेचर के होते हैं। अब ट्रांसल्यूसेंट आपको पता ही है, जिनमें से थोड़ी सी रोशनी आर पार भी जा सकती है, यानी कि रिफ्लेक्शन में भी आपको काफी पता चलता है। तो ऐसे में अगर हम आगे वाले दांतों के ऊपर पोर्सलिन फ्यूज टू मेटल की क्राउन देंगे तो वो अलग से दिख जाते हैं, अलग से पहचाने जा सकते हैं कि वो असली दांत नहीं है। इसीलिए जनरली हम पीछे के दांतों में porcelain fuse to metal prefer करते हैं। और अब आते हैं तीसरी क्राउन पे, जो पहली दो क्राउन्स में प्रॉब्लम्स थी उन सभी को ठीक कर देती है। तीसरी क्राउन का नाम होता है zirconia क्राउन।
zirconia क्राउन में बेसिकली अंदर से भी व्हाइट कलर की होती है और बाहर से भी वो व्हाइट कलर की ही होती है। तो इस क्राउन को अगर आप आगे वाले दांतों में लगाते हैं तो वो बिल्कुल समझ में ही नहीं आएगा किसी को, कोई डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाएगा कि वो असली टूथ है या फिर आर्टिफिशियल क्राउन आपके टूथ पे लगाई है। अब जल्दी से इन क्राउन्स की कॉस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। क्राउन्स की कॉस्ट बताने से पहले मैं आपको ये जरूर बताना चाहूंगी कि इनकी कॉस्ट मटेरियल पे डिपेंड करती है, आप किस जगह से बिलोंग करते हैं, किस लैब से क्राउन बन के आ रही है, इन सभी फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। तो अगर हम मेटेलिक क्राउन की बात करें जो पूरी ही मेटल की बनी हुई होती है, वो जनरली एक हज़ार से दो हज़ार तक के बीच में बन जाती है। और पी एफ एम क्राउन जो अंदर से मेटल की होती है और बाहर से व्हाइट कलर की होती है, उसकी अगर हम कॉस्ट की बात करते हैं तो वो डेढ़ हजार से यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड से फाइव थाउजेंड तक उसकी कॉस्ट जाती है। अब ये टोटली डिपेंड करता है, जैसा कि मैं हर बार बताती हूँ, क्लिनिक पे, एरिया पे कि किस जगह पे क्लिनिक है, किस लैब से वो मटेरियल बन के आया है और वो मटेरियल कैसा है, तो इन सभी बातों पे डिपेंड करता है। और ये जो मैं अमाउंट बता रही हूँ ये एक क्राउन की होती है, यानी कि अगर आप तीन क्राउन का ब्रिज लगाएंगे तो ये जो मैं कॉस्ट बता रही हूँ इसको थ्री से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है ना। And now the third crown, zirconia crown जिसे हम कहते हैं, अंदर से भी और बाहर से भी व्हाइट कलर की होती है, काफी लंबी चलती है और इसकी स्ट्रेंथ भी बहुत ज्यादा होती है, एस्थेटिकली ये बहुत अच्छी होती है। इसकी जो कॉस्ट जाती है वो seven thousand to fifteen thousand तक जाती है। जनरली जो मैंने पी एफ एम की क्राउन बताई और जो जिरकोनिया की क्राउन है, इन दोनों क्राउन्स में अलग अलग टाइम ड्यूरेशन की गारंटीज भी दी जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी क्राउन की फाइव इयर्स की वारंटी मिलती है या फिर कुछ क्राउन्स की टेन इयर्स की भी गारंटी मिलती है, यानी कि आपको एक कार्ड दिया जाता है विद इन टेन इयर्स, दस साल के अंदर अंदर कोई भी आपकी क्राउन में प्रॉब्लम आती है तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट उस क्राउन को दोबारा ठीक करवा सकते हैं, बनवा सकते हैं, जो भी रहता है। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है, आपके बजट पे डिपेंड करता है कि कौन सी क्राउन आप लगवाना चाहते हैं। हमने अपने हिसाब से आपको तीनों क्राउन्स बता दी हैं, कौन सी बेस्ट रहती है, किन की क्या कॉस्ट है। अब इसके हिसाब से आप अपने अनुसार क्राउन चूज कर सकते हैं। So yes, this is all about today's video. I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो नीचे लाइक जरूर करें। उसी के साथ अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहे। इसी के साथ अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you and good luck.